हाँ तो बच्चों, हम लोगों ने फ़र्स्ट लेसन यानी सेवन क्लास के साइंस का फ़र्स्ट लेसन देखा था, जो बायोलॉजी था। और आज तो हम लोग फ़र्स्ट लेसन समाप्त करने के बाद आज हम लोग सेवन क्लास के साइंस के नेक्स्ट चैप्टर है, जो बायोलॉजी के बाद अब केमिस्ट्री आता है। यानी एक चैप्टर हम लोगों ने बायोलॉजी पढ़ लिया है, अब हम लोगों ने एक लेसन फिर केमिस्ट्री पढ़ेंगे। इसके बाद ख़त्म करने के बाद फिर हम लोग फिजिक्स पढ़ेंगे। तो अभी जो हम पढ़ने जा रहे हैं वह केमिस्ट्री है, और केमिस्ट्री में तीन नंबर लेसन जो है, तीन नंबर जो लेसन है वो जानतो रेशे, यानी यहाँ पर जो तीन नंबर जो लेसन दिया गया है जिसका नाम है पदार्थ। पदार्थ के अंतर्गत आता है जानतो रेशे, ऊन और रेशम। यानी जानतो रेशे किसे कहते हैं? यानी वह रेशा जो जंतुओं से प्राप्त किया जाता है उसको जानतो रेशे कहते हैं। ठीक है, यानी जो रेशे जंतुओं से प्राप्त किया जाता है उसको जंतु रेशे कहते हैं। जैसे ऊन और रेशम दोनों जंतुओं से प्राप्त किए जाते हैं। तो देखिए, थोड़ा सा हम इसका हिस्ट्री जानेंगे कि जानतो ऋषि जो है कब शुरू हुआ है। देखिए, इंसान जो है पाषाण काल युग से ही इस रेशम की खोज निकाला था, यानी रेशम का उपयोग पाषाण काल से ही होते आ रहा है। प्रथम बार रेशम की खोज चार हजार वर्ष पहले चीन ने खोजा था। चार हजार वर्ष पहले चीन ने खोजा था और वह तीन सौ वर्ष तक उसको छुपा करके रखा, यानी दुनिया को बताने नहीं दिया, दुनिया को जानने नहीं दिया कि रेशम किस तरह बनता है। उसके बाद उसकी इस छिपाई हुई बात को जापान के लोगों ने उसको देख लिया और उसको समझ लिया। उसके बाद जापान के लोगों ने भी बनाना इसको शुरू कर दिया। उसके बाद भारत भी आजकल <clears throat> भारत में भी रेशम बनने लगा। अब तो पूरी दुनिया में बन रहा है। इसलिए इस लेसन में हम पढ़ेंगे कि रेशम किस प्रकार उत्पन्न किया जाता है और ऊन किस प्रकार प्राप्त किया जाता है। यानी ऊन प्राप्त करने की विधि एवं रेशम। तो प्रथम है ऊन। ऊन प्रथम जो पॉइंट दिया गया है, यानी <coughs> ऊन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। जो प्रथम लेसन पॉइंट दिया गया है, ऊन। ऊन जो होता है, विशेष करके भेड़ों के बाल से प्राप्त किया जाता है, भेड़ से प्राप्त किया जाता है है ना। यह एक प्रकार का लंबा तथा मोटा बाल होता है, यानी भेड़ के बाल जो होते हैं बहुत लंबे होते हैं, मोटे होते हैं, जिसे धागे के रूप में आसानी से परिवर्तित किया जा सकता है। और इससे जो कपड़े बनाए जाते हैं वो गर्म, हल्के तथा आरामदायक होते हैं। यानी ऊन से, यानी भेड़ के बाल से जो ऊन प्राप्त किया जाता है, उससे जो कपड़े बनाए जाते हैं वो गर्म होते हैं, हल्के होते हैं तथा आरामदायक होते हैं। तो एवं उनमें लचक होती है। इन लचक के कारण ऊन अपना आकार बनाए रखता है। किसके कारण ऊन बनाए रखता है जी अपना आकार? यानी लचक के कारण। लचक के कारण ऊन अपना आकार बनाए रखता है। तो विशेष करके ऊन किससे प्राप्त किया जाता है? ऊन भेड़ों के बाल से प्राप्त किया जाता है। जो ऊन भेड़ों के बाल से प्राप्त किया जाता है, यह लंबा होता है, मोटा होता है, जिसे धागे के रूप में आसानी से परिवर्तित किया जाता है। इससे बनाए गए कपड़े जो होते हैं वह गर्म होते हैं, मुलायम होते हैं, आरामदायक होते हैं, हल्के होते हैं, है ना। और इसमें लचक होती है। क्या होती है बच्चों? इसमें लचक होती है और इन्हीं लचक के कारण ऊन अपना आकार बनाए रखता है। नेक्स्ट जो टॉपिक है ऊन के स्रोत, है ना। तो ऊन के जो स्रोत है, जिसको ऊन के स्रोत कहते हैं, यानी ऊन के स्रोत का मतलब है ऊन किससे प्राप्त किया जाता है। देखिए, अभी हमने बताया कि ऊन अधिकांशतः भेड़ के बालों से प्राप्त किया जाता है। ठीक है, ऐसे में तो बकरियों से भी और ऊँट से भी प्राप्त किया जाता है, लेकिन अधिकांशतः ऊन जो होता है वह भेड़ के बालों से प्राप्त किया जाता है। भेड़ सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं जी? शीतोष्ण वन, यानी शीतोष्ण क्षेत्रों में। शीतोष्ण का मतलब होता है कि जहाँ ठंडे बर्फीले एरिया हैं वहाँ पर भेड़ अधिक पाए जाते हैं। ठीक है, अब भेड़ों में भी कई तरह के भेड़ होते हैं। तो एक भेड़ होता है जिसका नाम है मेरिनो। मेरिनो भेड़ सबसे श्रेष्ठ गुणवत्ता तथा अधिक मात्रा में ऊन प्राप्त होता है। कहने का अर्थ यह है कि मेरिनो भेड़ से सबसे अधिक ऊन प्राप्त किया जाता है और सबसे अच्छी क्वालिटी के ऊन प्राप्त किए जाते हैं। ठीक है, एक मेरिनो भेड़ एक बार में तेरह पॉइंट फाइव यानी तेरह पॉइंट पाँच किलोग्राम ऊन प्रदान करता है। कितना ऊन प्रदान करता है? अगर एक बार एक मेरिनो भेड़ से अगर बाल को उतारा जाए तो तेरह किलो पाँच सौ ग्राम, यानी हम कह सकते हैं कि साढ़े तेरह किलो, यानी तेरह पॉइंट पाँच किलोग्राम ऊन एक बार में मेरिनो भेड़ से प्राप्त किया जाता है। जो इस तेरह किलो पाँच सौ ग्राम के जो ऊन है, इससे सात ओवरकोट बनाए जा सकते हैं। इससे सात ओवरकोट बनाए जाते हैं। ठीक है, और सबसे अच्छे, देखो दो चीजें हैं, मरीनो भेड़ सबसे श्रेष्ठ गुण वाला ऊन, मरीनो भेड़ से सबसे श्रेष्ठ गुण वाला ऊन प्राप्त होता है। वही एक मेमेने भेड़ होता है जो सबसे अच्छे भेड़ के बाल मेमेने से प्राप्त होती है। दो दो यहाँ शब्द है, श्रेष्ठ गुण वाला और सबसे अच्छा। तो श्रेष्ठ गुण यानी जिसमें <coughs> क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, अच्छा माने उससे क्वालिटी कम, तो माने वो भी ऊन क्या है, सबसे अच्छे हैं जो मेमेने भेड़ से प्राप्त किए जाते हैं। अभी हमने बताया कि बकरी और ऊँट से भी ऊन प्राप्त की जाती है, यानी सिर्फ भेड़ से ही नहीं, बकरी और ऊँट से भी ऊन प्राप्त किया जाता है। जैसे बकरियों से कौन सा ऊन प्राप्त होता है? अंगोरा, मोहेर तथा कश्मीरी ऊन प्राप्त किया जाता है। बकरियों से ऊन प्राप्त।
होता है, अंगोरा, मोहेर तथा कश्मीरी, इन सभी ऊन प्राप्त किए जाते हैं। ठीक है बच्चों, उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है ऊन, भेड़ से वस्त्र तक। अब देखो, ऊन तो हम लोग प्राप्त कर लिया, <coughs> तो ऊन से कुछ बनेगा ना, कुछ ना कुछ तो बनाएँगे ऊन से हम लोग। तो कहता है ऊन भेड़, यानी ऊन जो था भेड़ तक था, अब भेड़ से वस्त्र तक, यानी भेड़ की से निकालने की प्रक्रिया तो हम लोग जान गए। अब इसकी बीच वाली प्रक्रिया, यानी कि भेड़ से जो ऊन निकाला एवं वस्त्र जो बनाया, इसके बीच भी प्रक्रिया होती है। तो वही ये टॉपिक कहता है कि भेड़, भेड़ से तो हम लोग जान लिया कैसे निकलेगा, निकालना जान लिया। उसके बाद अब इस यहाँ वस्त्र बनाने तक की प्रक्रिया को हम समझेंगे। इसमें प्रक्रिया है, तो प्रक्रिया क्या है, तो ये देखो <coughs> फर्स्ट है टॉपिक कटाई, यानी कटाई। भेड़ के बालों को त्वचा की पतली परत के साथ शरीर से उतार लिया जाता है। यह हम लोग पहले भी जानते हैं कि पहले टॉपिक में जाना था कि भेड़ से बाल प्राप्त किया जाता है, यानी भेड़ के बाल से ऊन प्राप्त किया जाता है। तो ये कहता है कि भेड़ के बालों को त्वचा की पतली परत के साथ, यानी जो भेड़ के बाल होता है उसकी पतली त्वचा के साथ उसके बाल को उतार लिया जाता है। यह प्रक्रिया जो होती है क्या कहलाती है? ऊन की कटाई कहलाती है। यानी भेड़ के बालों से, भेड़ से पतली परत के साथ उसके बालों को उतारना क्या कहलाता है? ऊन की कटाई कहलाता है। यानी जब भेड़ के शरीर से उसके पतले त्वचा के साथ उसके बालों को उतार लिया जाता है तो उसको क्या कहते हैं? ऊन की कटाई कहते हैं। ठीक है, ऊन की कटाई उसको बोला जाता है। उसके बाद यहाँ पर देखो कहता है कि एक भेड़ से एक वर्ष में एक ही बार बाल को उतार सकते हैं, क्योंकि एक साल हम नहीं छोड़ेंगे तो फिर बाला बाल कैसे होगा उसको। मान लो कि अभी हम लोगों ने बाल जो उसके रोए जो था उसको उतार लिया तो इतना जल्दी तो बढ़ नहीं जाएगा, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक साल छोड़ना पड़ेगा उसको, जिससे कि एक साल के में उसके बाल फिर लंबे लंबे हो जाते हैं।
जिससे ये कहा जा सकता है कि उसको एक भेड़ से एक वर्ष में एक ही बार बाल को उतारा जाता है। पहले हाथों से उतारा जाता था, लेकिन अब मशीन आ गया है, ठीक है। अब क्या है, विद्युत मशीनों का प्रयोग किया जाता है भेड़ के बालों को उतारने के लिए, और इन मशीनों की सहायता से एक दिन में 200 भेड़ों के बाल उतारे जा सकते हैं। यानी मशीनों की सहायता से जब हम भेड़ के बाल उतारेंगे तो क्या करेंगे, एक बार में विद्युत मशीन जो है उससे एक बार में हम 200 भेड़ों के बाल उतार सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है श्रेणीकरण, यानी जब हम बालों को उतार लेते हैं तो उसका हम श्रेणीकरण करते हैं। किस तरह का श्रेणीकरण करते हैं, लंबे को अलग रखते हैं, उससे छोटे को अलग रखते हैं, उससे कमजोर को अलग रखते हैं, मजबूत को अलग रखते हैं, यानी कि अलग अलग श्रेणियों में उसको बांटते हैं। यानी <coughs> रेशों के गुणवत्ता, रंग, लंबाई के आधार पर उसको हम अलग अलग भागों में बांटते हैं। और सर्वोत्तम ऊन ऐसे बारीक, मजबूत तथा लंबे एवं सफेद रंग के होते हैं, है ना, ये सफेद रंग के होते हैं। कहता है कि जो सबसे उत्तम ऊन होता है, सर्वोत्तम ऊन कैसा होता है जी, इसके रेशे कैसे होते हैं, बारीक होते हैं, यानी पतला, बहुत मजबूत, लंबा और सफेद, जिसमें ये सब गुण पाए जाते हैं उसको क्या होता है, वह सर्वोत्तम ऊन होता है, ठीक ना। <coughs> देखो नेक्स्ट हम लोगों ने श्रेणीकरण देख लिया, अब देखेंगे धुलाई। यानी श्रेणीकरण जब हो जाता है तो इसको धुलाई की जाती है। इसमें जो बहुत सारी गंदगियाँ वगैरह होती है, बहुत सारे फैट वगैरह लगे रह-, <clears throat> लगे रहते हैं, तो इसको धुलाई की जाती है, मिलों में जाता है, है ना। तो कहता है ये बाल आगे की प्रक्रिया के लिए मिल में भेजे जाते हैं। देखो यहाँ पर थ्री पॉइंट चित्र जो दिया गया है, थ्री पॉइंट टू जो, जो दिया गया है उसमें ऊन की धुलाई को दिया गया है, देख रहे हो ना, इसमें ऊन के धुलाई को दर्शाया गया है। इसी तरह से ऊन की धुलाई की जाती है, ठीक है ना। तो ये कहाँ होता है जी, मिल में भेजा जाता है, यानी जहाँ पर ऊन वगैरह बनाए जाते हैं वहीं पर भेजा जाता है, तो उसी तरह से इसको धुलाई <coughs> की जाती है। उसके बाद जब ये धुलाई हो जाती है तो इसकी छटाई करके इनके मोटाई के अनुसार श्रेणीकरण किया जाता है और ढेर बनाया जाता है, इकट्ठा की जाती है और फिर इसको धोया जाता है, जिससे इसकी चिकनाई, धूल और गंध जो होती है निकल जाती है।
धोने से क्या होता है जी? इसकी चिकनाई, धूल और गंध निकल जाती है। जब ऊन को धो लेते हैं तो <coughs> धोने के बाद इसको रोलरों की सहायता से निचोड़ा जाता है। यानी जो चित्र 3.3 दिखाया गया है, इसमें निचोड़ने के लिए देखो दो रोलर लगे हैं। रोलर मतलब मोटा लोहा का बेलन होता है, जिसको रोलर कहते हैं। उसको एक साथ उसको <coughs> सटा करके <clears throat> व्यवस्थित किया रहता है। उसके बीच से हो, उसके बीच से यानी दो रोलरों के बीच से ऊन को आर पार करना निचोड़ना कहलाता है। निचोड़ा इसलिए जाता है कि ताकि इसके अंदर जो भी धोने के पश्चात जो जल बचा होगा ना, वो सभी जल बाहर निकल जाएगा, ऊन जो होगा अब सूक्ष्म हो जाएगा। इसीलिए इसको क्या किया जाता है, निचोड़ा जाता है, जो 3.3 में दिखाया गया है। ठीक है, उसके बाद तुमको यहाँ फिगर 3.4 में दिखाया गया है रेशो को सीधा करना है ना, यानी जो ये निचोड़ने के बाद वो रेशे यानी रेशे बनाना, रेशे को सीधा करना यानी रेशो बनाना, यहाँ पर रेशे बनाए जाते हैं। उसके बाद रंगाई करना, डाई करना, ठीक है ना, यानी उसको रंगा जाता है, क्योंकि वो तो सफ़ेद होता है, अलग अलग कलर के भी हो सकते हैं, लेकिन सफ़ेद अधिकांश तो होता है। सफ़ेद ऊन ही, ऊन भेड़ के बाल ही सर्वोत्तम होते हैं। चाहे क्यों क्यों सर्वोत्तम होता है, क्योंकि उसको हम जिस रंग में चाहेंगे उसको रंग देंगे। सफ़ेद में देखते हो ना कि, कि उसमें जो भी रंग डालोगे वो रंग ढल जाएगा, तो इसीलिए सफ़ेद होता है। तो इसको विभिन्न तरह की जैसे कंबल, जैकेट या जो भी गर्म कपड़े बनाए जाते हैं, है ना, गलीचा, दरी वगैरह बनाई जाती है, तो उसमें विभिन्न कलर होते हैं, तो उसको अब रंगाई की जाती है, है ना, उसको रंगाई की जाती है, उसको रंगाई की जाती है विभिन्न तरह के कलर से। और इसमें नियमित मात्रा में तेल को मिलाया जाता है। तेल को क्यों मिलाया जाता है? ताकि ये मुलायम रहे, सॉफ्ट रहे, टूटे नहीं। मुलायम रहेगा तो टूटेगा नहीं, और जिस तरह हम चाहेंगे उस तरह के इसको बुन लेंगे हम, है ना। जो भी चीज़ चाहना हम <clears throat> बनाना चाहेंगे, कंबल, दरिया, गलीचा जो भी बनाना चाहेंगे, इससे आसानी से बन जाएगा, टूटेगा नहीं। इसलिए इसको मुलायम रखने के लिए इसमें निश्चित मात्रा में क्या करते हैं, इसमें तेल को मिलाते हैं।
<coughs> उसके बाद धागा बनाना, ठीक है। देखो 3.5 फिगर चित्र 3.5 दिखाया गया है। तो जब रंगाई कर लेते हैं तो इससे धागे बनाए जाते हैं। देख रहे हैं ना, ये धागा बन रहा है जो 3.5 चित्र में दिखाया गया है। तो यहाँ पर धागा बनाना, अब रेशों को सीधा करके सुलझाया जाता है और सुलझा करके उसको लपेट करके धागे बनाए जाते हैं, ठीक है ना। उसको लपेटेंगे और वो अपने अपने इच्छा के अनुसार जिस तरह का धागा बनाना चाहेंगे उस तरह के उसमें धागा बनाएँगे। उसके बाद उसके बाद आता है बुनाई, यानी धागा बनाने के बाद कुछ ना कुछ हम बुनाई करेंगे, जो यहाँ पर चित्र 3.6 में दिखाया गया है तुमको कि यहाँ पर मिल में क्या बन रहा है जी, कंबल बन रहा है, गलीचा बन रहा है, इसी तरह से बुनाई की जाती है, है ना। तो कहता है कि इन धागों से वस्त्र, कंबल, दरी, गलीचे इत्यादि बुने जाते हैं। और <clears throat> बुनाई सघन हो तो कपड़ा क्या होता है जी, मजबूत होगा। सघन का मतलब होता है कि जो इसके रेशे हैं, जो धागे हैं, वो अगर पास पास में बुने जाएंगे तो इसकी क्या होगा जी, कपड़ा मजबूत होगा। अगर दूरी दूरी पर अगर इसको बुनेंगे तो कपड़ा मजबूत नहीं होगा। तो इसीलिए कहता है कि जो बुनाई सघन होता है वो क्या होता है, मजबूत होता है। और इस मजबूत कपड़े को क्या कहते हैं, वर्स्टेड वस्त्र कहते हैं। वर्स्टेड वस्त्र यानी जब कपड़ा को सघन बुनाई किया जाता है तो इसे वर्स्टेड वस्त्र कहते हैं। यदि <clears throat> बुनाई विरल हो तो कपड़ा क्या होता है जी, हल्का और कमजोर होता है, जो हमने पहले बताया अभी। यदि विरल मतलब दूरी पर, यानी उसकी रेशे पास पास में ना हो, कुछ दूरी पर हो, तो उस तरह के बुनाई होंगे तो क्या होंगे, कपड़े हल्के होंगे और दूरी पर होंगे। इस तरह से हम लोगों का ये आज टॉपिक यहीं समाप्त करते हैं और हम होमवर्क के लिए दो क्वेश्चन देते हैं, लिख लो, ठीक है। ऊन किससे प्राप्त किया जाता है और सर्वोत्तम ऊन कौन सा है? ऊन किससे प्राप्त किया जाता है एवं सर्वोत्तम ऊन का नाम बताइए। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊन से वस्त्र बनाने की प्रक्रिया का वर्णन करें। ऊन से वस्त्र बनाने की प्रक्रिया का वर्णन करें। यही क्वेश्चन रखने देते हैं। Thank you.